हेलो गाइस, मैं Raj Kuamr Dhakad स्वागत करता हूं आपका Raj Agriculture Education channel में। दोस्तों आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे और इनके साथ साथ जो ऑप्शंस हैं उनके बारे में हम डिटेल डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों चलो समय को ना वेस्ट करना क्वेश्चन पर। और दोस्तों अभी तक जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो दोस्तों हमारा जो पहला क्वेश्चन है, the most suitable soil for crop production. तो दोस्तों यह the most suitable soil for crop production means जो क्रॉप का उत्पादन करने के लिए सबसे अच्छी सॉइल कौन सी है? तो दोस्तों black soil, laterite, Atlantic soil, alluvial soil और एडिस ब्लैक सॉइल। तो दोस्तों इनमें जो सबसे as per the nutrient basis देखें तो एलुवियल सॉइल सबसे बेस्ट होती है। तो दोस्तों इनके बारे में अपन थोड़ा जान लेते हैं एलुवियल सॉइल के बारे में। तो एलुवियल सॉइल दोस्तों एंटी सॉइल ऑर्डर का ऑर्डर से बनी होती है। किससे? एंटी सॉइल ऑर्डर से बनी होती है। Formed by transportation of river and streams. तो दोस्तों ये किससे बनती है? जो transportation of rivers and streams, जो रिवर्स के द्वारा जो बहाकर लाया जाता है जो मिट्टी को, उससे बनती है, उससे उसके जमा होने से बनती है। Deposition in flood plain and along coastal belts. और कहाँ पर ये डिपोजिट होती है? जो फ्लड प्लेन्स एंड कोस्टल जो बेल्ट्स होते हैं वहाँ पर ये डिपोजिट होती है। दोस्तों ये ए जोनल सॉइल होती है, इसमें कोई जॉइन नहीं होता है। जैसे आपने पढ़ा होगा ना सारे जोन जो ऑरिजिन ऑफ जो होते हैं, ऐसे आपने पढ़ा होगा ए और जो सभी ऑरिजिन्स होते हैं ए वन ए टू, तो इसमें कोई ऑरिजिन नहीं होता है। That is very important point, आप इसको बिल्कुल याद रख लें दोस्तों। और जो सबसे इसमें कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है ये दोनों सवाल है। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि ये जो है एलुवियल सॉइल का ऑर्डर कौन सा है, तो एंटी सॉइल में आती है, ए फॉर एलुवियल और ए फॉर एंटी सॉइल। दोस्तों ये किससे बनती है? Transportation of river and streams, जो उसके जो सॉइल बहा कर लाई जाती है उसके द्वारा होती है। ब्लैक सॉइल के बारे में थोड़ा देखते हैं। फॉर्म्ड बाय वर्टिसॉल, ये सबको मालूम है वर्टिसॉल में आता है। मॉन्टमोरिलोनाइट इसमें बहुत डोमिनेंट मिनरल होता है, वेरी इंपॉर्टेंट। क्या होता है दोस्तों? मॉन्टमोरिलोनाइट बहुत ही डोमिनेंट मिनरल होता है इसमें। पूरे in phosphorus, nitrogen and organic matter. तो दोस्तों ये भी पूछा जाता है फास्फोरस के बारे में और नाइट्रोजन के बारे में कि ये किसका पुअर होता है, इसमें किसकी कमी होती है। नेक्स्ट वन क्या है? Laterite soil. तो दोस्तों लेटराइट सॉइल जो होती है ना वो किस ग्रुप में आती है? ऑक्सीसॉल्स ग्रुप में आती है। और जिसमें ये काओनाइट जो होता है ना मिनरल्स, ये डोमिनेंट होता है। कौन? काओनाइट मिनरल्स डोमिनेंट होता है। Formed under the heavy rainfall and high temperature. कैसे बनती है दोस्तों ये? Heavy rainfall and high temperature के जो अल्टरिंग होती है, जो बदलती रहती है, उसके कारण ये क्या होती है, फॉर्म होती है। तो दोस्तों इसके बाद मैक्सिमम लीचिंग इसमें होता है। किसमें? इसमें मैक्सिमम लीचिंग होता है। लेटराइट, सॉरी लेटराइट सॉइल में क्या होता है, मैक्सिमम लीचिंग होता है। और दूसरा है रिच इन आयरन एल्यूमिनियम। दोस्तों देखो इसमें एक जो रिच है किसका, आयरन का एंड एल्यूमिनियम का, तो इसीलिए ये सॉइल भी ये बढ़िया होती है। और आप देख लीजिए इसका जो राइट आंसर क्या था दोस्तों, एलुवियल सॉइल। नेक्स्ट जो हमारा important question, selling percent of wheat. तो दोस्तों वीट का सेलिंग परसेंट कितना होता है आप बताइए। तो वीट का सेलिंग परसेंट कितना होता है दोस्तों, सिक्सटी परसेंट होता है। कितना होता है, सिक्सटी परसेंट होता है। अब दोस्तों इसमें तो ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है, तो हम इसके बारे में थोड़ा वीट के कंपोजिशन के बारे में जान लें। फाइबर कंटेंट हमेशा पूछा जाता है वीट का कि वीट में फाइबर कंटेंट कितना होता है, तो 1.2% फाइबर कंटेंट होता है। प्लीज़ रिमेंबर कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1.2% फाइबर कंटेंट होता है दोस्तों। कार्बोहाइड्रेट परसेंट बहुत बार पूछा गया है, 67 टू 70%। इसको आप 70% भी याद रख सकते हैं। कितना, एक सत्तर परसेंट इसमें कार्बोहाइड्रेट कंटेंट होता है। सेलिंग परसेंट साठ परसेंट होता है। हार्वेस्ट इंडेक्स कितना होता है इसका, हार्वेस्ट इंडेक्स बहुत बार पूछा गया दोस्तों, आप याद कर लीजिए इसको, इसको दिमाग में आप रख लीजिए। हार्वेस्ट इंडेक्स होता है 40 टू 45%। कितना होता है दोस्तों, 40 टू 45%। अब दोस्तों सेलिंग परसेंट के बारे में थोड़ा सा अपन जान लेते हैं कि सेलिंग पर, सेलिंग परसेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो ग्रेन वेट क्या होता है दोस्तों, जो ग्रेन वेट होता है, ग्रेन वेट को हम ईयर वेट से डिवाइड कर देते हैं, ग्रेन वेट को ईयर वेट से डिवाइड कर देते हैं इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड कर देते हैं, तो हमारा क्या आ जाता है ये दोस्तों, सेलिंग परसेंट आ जाता है। क्या, grain weight divided divided by ear weight into hundred. तो दोस्तों सेलिंग परसेंट बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमने दोस्तों बहुत जगह से ये सारा मटेरियल आपके लिए कलेक्ट करके बनाया है। नेक्स्ट सेलिंग परसेंट आप of normal year usually average about 80% when field are ready to combine harvest. जो अगर अपन कंबाइन हार्वेस्ट करते हैं तो हमारा सेलिंग परसेंट लगभग 80% तक पहुंच जाता है। और इसमें दोस्तों जब हार्वेस्ट एक होना चाहिए कि हमारा जब 20 से 25% मॉइस्चर लेवल होना चाहिए। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है दोस्तों कि वीट की हार्वेस्टिंग कितने मॉइस्चर लेवल पर की जाती है। तो दोस्तों मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि जो वीट का स्टोरेज होता है, क्या दोस्तों स्टोरेज वो कितने मॉइस्चर लेवल पर किया जाता है, वीट का स्टोरेज कितने मॉइस्चर लेवल पर किया जाता है, आप इसका आंसर में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं।
नेक्स्ट इस पर क्वेश्चन है दोस्तों, rocker sprayer is used for spraying. दोस्तों ये बेस्ट स्प्रेयर है, आप ये मानिए बेस्ट स्प्रेयर है। तो small crop, tall crop, godowns and factories and all are correct. तो दोस्तों किसका डी आंसर है, क्या है? डी आंसर है, सभी ऑप्शंस करेक्ट हैं। क्या रॉकर स्प्रे किसके लिए, सभी जगह के लिए यूज होता है? अब रॉकर स्प्रे क्या होता है दोस्तों, रॉकर स्प्रे के बारे में थोड़ा सा अपन जान लेते हैं। Shakti rocker spray all purpose sprayer, क्या बोलते हैं दोस्तों इसको? ऑल पर्पस स्प्रेयर बोलते हैं। Is suitable both in small and large scale. किसके लिए? स्मॉल एंड लार्ज स्केल के लिए। देखो दोस्तों याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्मॉल एंड लार्ज स्केल के लिए सूटेबल होता है। On field crop, orchard crop, tea tea garden, coffee garden, rubber plantation, ये सभी में अपना काम में आता है। It's develop maximum pressure with less number of stock strokes. दोस्तों क्या है, डेवलप मैक्सिमम प्रेशर, बेहतरीन इसका ये एग्जांपल है, ये पॉइंट है कि ये बहुत ज़्यादा प्रेशर डेवलप करता है with less number of strokes. Next important point क्या है दोस्तों स्प्रेयर में, it is used for effective and economical spraying for insecticide and pesticide. Effective and economical है दोस्तों दोनों, मीन्स आप जानते हो अगर हम बहुत अच्छे प्रेशर के साथ स्प्रे करते हैं तो उसका इफेक्ट भी बहुत अच्छा होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Temperature for germination of wheat seed is. तो दोस्तों जो वीट सीड के जर्मिनेशन के लिए टेम्परेचर कितना होना चाहिए, तो दोस्तों इसका जो आंसर तो बी है, 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। लेकिन हम थोड़ा सा इसमें जो जर्मिनेशन का जो आया है उसको समझ समझ लेते हैं दोस्तों, जर्मिनेशन क्या होता है आज थोड़ा सा इसमें डिटेल अपन डिस्कस कर लेते हैं। तो सीड जर्मिनेशन प्रोसेस क्या कहता है, इम्बिबिशन। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि जर्मिनेशन की फर्स्ट स्टेप्स क्या होती है। Imbibition, water fills the seed. इसमें क्या करता है, सबसे पहले जैसे ये सीड है और ये सी ये इसके अंदर जो भी है सीड कोट है, तो जो सीड कोट में क्या होता है दोस्तों, ये इसे अपना एम्ब्रियो है, इसमें सबसे पहले इम्बिबिशन के थ्रू वाटर इंटर करता है। किसके थ्रू? इम्बिबिशन के थ्रू वाटर इंटर करता है। दूसरा क्या, दूसरा क्या था, वाटर एक्टिवेट्स एंजाइम्स। और दोस्तों इसमें जो एंजाइम्स होते हैं उनको क्या करता है, बाद में वाटर एक्टिवेट करता है। कौन से मेनली एंजाइम होता है अगर इसमें, इसमें amylase alpha and beta amylase enzymes होते हैं जो स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट करते हैं। कौन से दोस्तों, alpha and alpha and beta enzymes होते हैं जो स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट करते हैं। दोस्तों याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
The seed grow root to access water underground. फिर इसके बाद क्या होता है दोस्तों, जो, जो रेडिकल होता है, जो रेडिकल होता है वो क्या करता है, रूट्स में ग्रो करना शुरू करता है सर्वप्रथम। तो उसके बाद प्लूमुल जो क्या है, शूट में परिवर्तित होना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों ये एक प्रोसेस है। The seed grow shoot grow toward the sun, और क्या है, रूट किसके टुवर्ड द अर्थ जाती है, अगर इसको हम ऐसे कर लेते हैं, और ये टुवर्ड द सन जाती है। तो दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप इसको कभी नहीं भूलेंगे, ये मेरी गारंटी है। दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट है टाइप्स ऑफ जर्मिनेशन के साथ है, एपीजियल टाइप ऑफ जर्मिनेशन और हाइपोजियल टाइप ऑफ जर्मिनेशन। बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। एपीजीएल मतलब एपी मीन्स ऊपर दोस्तों, एपी मीन्स ऊपर, जीएल मीन्स सरफेस के ऊपर। इसका संधि विच्छेद करेंगे तो अपन क्या होता है, एपी मीन्स ऊपर और जीएल मीन्स उस जियो, जीएल जियो से बना हुआ है, जीएल मीन्स अपना सरफेस मिट्टी का। तो जब कोई जर्मिनेशन जर्मिनेट होके उसके कॉटिलीडन बाहर आ जाते हैं, किसके, उसके साथ में जर्मिनेशन के, तो कौन सा बोलते हैं उसको, एपीजियल जर्मिनेशन बोलते हैं। और अगर जर्मिनेशन के बाद सिर्फ पत्तियां ही बाहर आ रही हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, हाइपोजियल, मीन्स कॉटिलीडन्स अंदर रह गए हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, हाइपोजियल जर्मिनेशन बोलते हैं। अब मुझे आ, आप एपीजियल का एक एग्जांपल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, तो देखते हैं कितने लोगों को हमारा आ, ये क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है level of sensitive to drought in banana crop. दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें हम बहुत सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों वीडियो पूरा देखो, आप एंड तक वीडियो देखो, आपको बहुत सीखने को मिलेगा, मजा आ जाएगा। आज आज कुछ सेशन अट्रैक्टिव होने वाला है। Level of sensitivity to drought in banana, तो ये हमें कि जो बनाना है वो ड्रॉट के लिए कितना ज़्यादा सेंसिटिव है, तो लो है, हाई है, मीडियम है, मीडियम हाई है। तो दोस्तों जो बनाना है ना वो हाईली सेंसिटिव है, अगर पानी नहीं मिलेगा तो बनाना अच्छे से ग्रो नहीं होता है। तो इसके लिए अपन क्या करते हैं दोस्तों, समझ लेते हैं ड्रॉट्स वगैरह के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो प्लीज़ देखो अपने चैनल को लाइक कर दीजिए अगर आपको पसंद आ रहा है तो। ड्रॉट क्या होते हैं? A drought is a prolonged period with less than average amount of rain or snow in a particular region. देखो दोस्तों ड्रॉट ये होता है कि यहाँ पर बहुत दिनों से कोई एवरेज से कम बारिश हुई हो, एवरेज से कम बारिश होती है तो हम उसको ड्रॉट में कंसिडर करते हैं। A drought is caused by drier than normal condition. देखो दोस्तों नॉर्मल कंडीशन से वाटर लेवल कम हो गया तो हम उसको ड्रॉट में कंसिडर करते हैं। That can be eventually lead to water supply problem. वो क्या होता है उससे और रिजल्ट क्या होता है कि हमें वहाँ पानी की प्रॉब्लम्स आती है, वाटर सप्लाई जो है ना खेत के लिए उसकी प्रॉब्लम्स आने हो जाती है।
अब दोस्तों ड्रॉट रेसिस्टेंट क्रॉप्स कौन कौन सी होती हैं, आज याद कर लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आप नहीं भूलोगे, पक्का नहीं होगे। देखो दोस्तों ड्राई लैंड सीरियल्स जो होते हैं सारे ड्रॉट रेसिस्टेंट होते हैं। क्यों होते हैं आप तो पहले तो ड्राई लैंड में होते हैं वो। ड्राई लैंड मतलब जो राजस्थान वगैरह के एरिया ऐसे जो जहाँ पर जो क्रॉप्स होती हैं वो सब कैसी होती हैं दोस्तों, ड्रॉट रेसिस्टेंट है। पर्ल मिलेट आपको जानते हो, स्मॉल मिलेट जानते हो, सोरगम सब ड्रॉट रेसिस्टेंट हैं। देखो दोस्तों सोरगम और बाजरा तो सूखे में खड़े रहते हैं। और दोस्तों जो ग्रेन लेग्यूम्स जो होते हैं कुछ, वो भी ड्रॉट, चिकपी वगैरह, ग्राउंडनट, इनमें कौन से ग्राउंडनट में, चिकपी एंड ग्राउंडनट। आप देखते हो दोस्तों जूनागढ़ वाले एरिया में कम बारिश होती है, लेकिन वहाँ फिर भी ग्राउंडनट बहुत अच्छा होता है। तो ये क्या है, ये कम पानी में भी हो जाता है, इसलिए इसको ड्रॉट रेसिस्टेंट क्रॉप्स बोलते हैं। और दोस्तों हाईली जो ड्रॉट रेसिस्टेंट क्रॉप है वो कौन सा है दोस्तों, बीट रूट। कौन सा है, बीट रूट। हमने पिछले वीडियो में बहुत इसके बारे में डिस्कस किया है, आप इसको एग्जाम के लिए याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the micronutrient of the following. तो दोस्तों इन सब में से माइक्रोन्यूट्रिएंट कौन सा है, copper, copper, boron, iron, zinc और ऑल। तो दोस्तों इसका ऑल आंसर है। चलो अब इसके बारे में थोड़ा सा आप देख लेते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं। A chemical elements or substance require in trace amount for the normal growth and development for living organism. दोस्तों इस ये कह रहा है कि ये केमिकल जो है क्या है, बहुत कम अमाउंट, कम मात्रा में इसकी ज़रूरत होती है, किसके लिए, नॉर्मल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। लेकिन, लेकिन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है दोस्तों कि जो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स जो होते हैं, जैसे नाइट्रोजन मान लो, एक, ए, एक नाइट्रोजन मान लो, जो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, और एक जो आयरन मान लो कि माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, अगर इन दोनों में हम इसके इम्पोर्टेंस की बात करें प्लांट्स में, तो इनका इम्पोर्टेंस इक्वल होता है। आप याद के लिए इनका इम्पोर्टेंस इक्वल होता है, इसीलिए इनको क्या एसेंशियलिटी ऑफ प्लांट न्यूट्रिएंट्स जो दिया है ना आर्नन ने, इसके में कंसीडर किया जाता है कि कोई भी न्यूट्रिएंट्स की कमी के कारण अगर उसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं हो पाती है तो उसको अपन क्या बोलते हैं, डिफिशिएंट कंडीशन मानेंगे। इसीलिए इनका इम्पोर्टेंस अगर कभी पूछा जाता है कि नाइट्रोजन आयरन में से दो या तीन दे दिए कि इनमें से किसका इम्पोर्टेंस प्लांट्स में ज़्यादा है, तो इम्पोर्टेंस फंक्शन के लिए देखो कार्य करने के लिए बराबर होते हैं, इम्पोर्टेंस समान होता है। तो दोस्तों प्राइमरी कौन से होते हैं, एनपीके होते हैं। सेकेंडरी कैल्शियम मैग्नीशियम सल्फर, हम्म, कौन से होते हैं, कैल्शियम मैग्नीशियम सल्फर। अगर अपन पीरियोडिक टेबल देख रहे हैं तो पहले कैल्शियम आता है, मैग्नीशियम आता है, तो ये दोनों पास पास के हैं, तो इनको याद कर ले, कैल्शियम मैग्नीशियम सल्फर। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से हैं, एनपीके, मैक्रो में देखो, मैक्रो, मैक्रो के अंदर प्राइमरी और सेकेंडरी आते हैं, पहला primary and secondary. NPK and calcium magnesium sulphur. Micro में कौन सा? Iron, zinc, copper, boron, molybdenum, chlorine and nickel. देखो दोस्तों जो निकिल है, जो न्यू वन, जो न्यू वन जो है ना, सेवनटीन्थ एसेंशियल, वो है न्यूट्रिएंट। तो एसेंशियल ये आवश्यक सभी हैं। अब ऐसा इसमें नहीं कहते कि तो ओनली नाइट्रोजन आवश्यक है, इनका इंपॉर्टेंस। तो आप याद रखिए दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो अभी जो टोटल कितने हैं एसेंशियल न्यूट्रिएंट अगर पूछा जाता है तो आपको बहुत बार पूछा जाता है कितना आते हैं, सत्रह होते हैं, आप याद रख लीजिए इसको। Pink berry is the physiological disorder of किसका है दोस्तों, किसका डिसऑर्डर है ये, आप मुझे बताइए किसका डिसऑर्डर है। तो डियर फ्रेंड्स, जो है पिंक बेरी, ये एक ग्रेप्स का डिसऑर्डर है। ये पिंक बेरी हाई टेम्परेचर के कारण होता है, किसमें, ग्रेप्स में होता है। तो आंसर इस कारण। अब मैंगो के डिसऑर्डर के बारे में अपन पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। मैंगो के देखो दोस्तों, spongy tissue, convective heat of soil. दोस्तों आपको पता है कि जो अल्फांसो होता है, अल्फांसो का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है किसका, अल्फांसो का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कौन सा, spongy tissue. Black tip, smoke of brick kilns, जो ईंट की भट्टियां होती हैं उनके आसपास जो ऑर्चर्ड्स होते हैं उनमें क्या है, ब्लैक टिप डिसऑर्डर पाया जाता है। मैंगो मालफॉर्मेशन, इसमें ये किससे होता है दोस्तों, ये होता है मेनली नॉर्थ इंडिया में due to the low temperature. और इसके साथ दोस्तों इसमें बहुत सारे आ, अभी ये किसी इंसेक्ट से भी हो सकता है, फंगस से हो सकता है, ये हार्मोनल इम्बैलेंस से भी हो सकता है, ये न्यूट्रिएंट इम्बैलेंस से भी हो सकता है। तो मैंगो मालफॉर्मेशन एक कॉम्प्लेक्स है, अभी तक ये विवाद बना हुआ है, इसको भी क्लियर नहीं है, लेकिन अभी तक इसका लो टेम्परेचर से ज़्यादा होना इसका माना गया है। अल्टरनेट बियरिंग दोस्तों ये जेनेटिकल होता है और क्लाइमेटिकल के कारण होता है, तो आप याद कर लीजिए। इंटरनल नेक्रोसिस बोरन डेफिशिएंसी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये पूछा जाता है इंटरनल नेक्रोसिस किससे होता है, किसकी डेफिशिएंसी होता है, तो बोरन डेफिशिएंसी होता है। बनाना में नीर बजाई और कोट्टा बजाई, ये दो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। नीर बजाई क्यों होता है दोस्तों, हम आवश्यकता से अधिक अगर उसको वाटर मिल जाएंगे तो जो वाटरी वेरी हो जाती है, क्या होता है दोस्तों, वाटरी वेरी हो जाती है बनाना, तो उसको क्या होता है, पानी ली, नीर मीन्स पानी और कोट्टा मीन्स सीड, कोट्टा बजाही सीडेड बनाना। नेक्स्ट है cell division is main function of, तो दोस्तों सेल डिवीजन किसका मेन फंक्शन है, आईबीए, साइटोकाइनिन, जिब्रेलिक एसिड और इथिलीन। तो दोस्तों ये तो सेल डिवीजन तो किसका है, मेनली साइटोकाइनिन का है, किसका, साइटोकाइनिन का। अब आपको मैं ये हमने इथिलीन के बारे में पूरा एक पूरा लेक्चर है कंप्लीट दोस्तों, जिब्रेलिक एसिड के बारे में कंप्लीट लेक्चर है, साइटोकाइनिन के बारे में हम लेक्चर डालने वाले हैं, ऑक्सीजन के बारे में कंप्लीट लेक्चर है, तो आप वहाँ से इसको कंप्लीट देखिए दोस्तों, हमने कंप्लीट डाल दिया है, आप इनको देख लोगे मज़ा आ जाएगा दोस्तों, क्योंकि जो हार्मोन्स हैं उनसे कहीं ना कहीं क्वेश्चंस जरूर आता है, तो आप हमारे पिछले वीडियो से देख लीजिए, हार्मोन्स वगैरह आपको मिलेगा। और दोस्तों अगर हमारा ये कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक लाइक मार दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा। नेचुरल ऑक्सीजन इज, दोस्तों देखो वेरी इंपॉर्टेंट है इस बारे में, नेचुरल ऑक्सीजन कौन सा है? आपको आई ए, जहाँ दो ए आ जाते हैं सबसे पहले आए हैं इसलिए ए सबसे पहले आता है। तो आपको थोड़ा सा एक कंसेप्ट है कि आप कैसे बोला, इसमें आई सबसे पहले आई, क्या आई, ए ए आई, ये सबसे पहले ऑक्सीजन आई। तो इंडोल एसिटिक एसिड जो होता है ना, ये सबसे पहला और नेचुरल ऑक्सीजन है। ये तो दोस्तों आपको मालूम है क्या है, सिंथेटिक है, अभी सिंथेटिक है, टू फोर्टी सिंथेटिक है। इनके बारे में भी हमने पिछले वीडियोस में बहुत डिटेल से बताया है दोस्तों, इनके फंक्शंस क्या है, तो आप पीछे वीडियो में जाके देख सकते हैं। Nagpur mandarin is propagated by the which plant propagation techniques. ये पूछ रहा है कि नागपुर मैंड्रिन मीन्स ये संतरा जो होता है वो किस विधि से प्रोपेगेशन किया जाता है। ईयर लेयरिंग नहीं होता है दोस्तों, टी बडिंग हो सकता है, पेज बडिंग नहीं होता है, माइक्रो बडिंग्स हो सकता है, लेकिन इसमें मेनली क्या होता है दोस्तों, टी बडिंग होता है। क्या होता है दोस्तों, टी बडिंग होता है। जो मैंड्रिन्स होते हैं उसमें क्या होता है दोस्तों, टी बडिंग होता है। तो इसका आंसर क्या है दोस्तों, चलो अपन थोड़ा सा टी बडिंग के बारे में देखें। टी बडिंग और seal budding is a special grafting technique in which scion piece, क्या दोस्तों, scion piece is reduced to a single bud. तो दोस्तों जो सायन होती है, जैसे मान लो कि ये एक पेड़ है और ये इसके ब्रांच के बगल से कोई ये बड निकली हुई है, तो इसमें क्या करते हैं कि इस बड को क्या करते हैं, रिमूव कर लेते हैं। रिमूव करके क्या करते हैं कि जो प्लांट होता है, जो रूट स्टॉक, इसको रूट स्टॉक को ये कट कर दिया, ये रूट स्टॉक है दोस्तों, मान लो ये एक पॉली बैग में अपना पड़ा हुआ है, पॉली बैग में पड़ा हुआ है, तो ये क्या है दोस्तों, रूट स्टॉक है। तो इस रूट स्टॉक में क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों एक ऐसे इंसर्जन मारेंगे और उसको एक ऐसे इंसर्जन मारेंगे, तो उसमें क्या होता है दोस्तों, क्या है ये ऐसे उसको कट मार देते हैं। अब कट मार देते हैं तो जो इसको तो यहाँ से पूरा हटा हटाएंगे नहीं, इसको एक तरफ जुड़ा रखता है और एक तरफ इसको कट कर देते हैं, और इसी को ऐसे ही एक तरफ जुड़ा रहता है दोस्तों, इस तरफ जुड़ा रहेगा, इसको ऊपर, और इसमें क्या करते हैं कि इसमें ऐसे जो है ना धीरे से उसको उसको फंसा देते हैं। इसमें देखिए ऐसे इसमें इसको फंसा देते हैं। अब इसमें फंसाने के बाद क्या करते हैं, इसको तुरंत रैप कर देते हैं, टाइट रैप कर देते हैं पॉलीथीन से, और जो बड होती है उसको ऐसे धीरे से चिपका देते हैं इसको ऐसे। अब इसको ऐसे ऐसे बांध देते हैं और टाइट बांध देते हैं। तो मेरे डियर फ्रेंड्स, ये ये था टी बडिंग। और आप देख रहे हैं रोज़ में भी एक कमर्शियल टेक्निक्स है प्रोपिगेशन का।
अपने एप्पल पियर में भी करते हैं। तो ये आप याद रखिए, टी बडिंग आपको समझ में जाना चाहिए। अगर <clears throat> चलो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Growing ornamental in window boxes is known as, very important है दोस्तों ये क्या है, growing ornamental in window boxes is known as. तो दोस्तों क्या है कि अगर देखो ऑर्नामेंटल इन विंडो बॉक्स में ग्रो कर रहे हैं तो इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, विंडो गार्डन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विंडो गार्डन बोलते हैं। होम गार्डन और किचन गार्डन तो आपको मालूम है कि जो घर के पीछे जगह होती है उसमें इसको करते हैं, घर के साइड में या फ्रंट में नहीं होता है मेनली। आप याद करिए किचन गार्डन कभी फ्रंट में नहीं होता, या तो साइड में, पर 90% बैक में होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि होम गार्डन की घर की घर अकॉर्डिंग टू होम लोकेशन कौन सी होती है होम गार्डन के लिए, तो ये बेस्ट लोकेशन क्या होती है इसकी, घर के पीछे होती है। मेरे घर के पीछे भी होम गार्डन है दोस्तों, बहुत प्यारी प्यारी सब्जियां अभी लगी हुई हैं लॉकडाउन के दौरान। All are the alternative to each other, तो दोस्तों ये अल्टरनेटिव नहीं है, तो अपन इसके बारे में पढ़ लेते हैं क्या विंडो गार्डन क्या होते हैं। Window garden allow you to control your soil quality and water use, garden through the winter, ये किसमें विंटर में करते हैं। Have tasty cooking herbs close to the kitchen and be able to move your garden. दोस्तों देखो बड़ी प्यारी लैंग्वेज लिखी है, क्या वो क्या बोल रहा है इसमें कि टेस्टी हर्ब इसमें अपन ग्रो करते हैं, tasty tasty herb around the needed. Check out this video, it is a great introduction to window box gardening. तो दोस्तों क्या है ये, आप मैं यहाँ पर एक आपको बता देता हूँ कि विंडो गार्डनिंग <clears throat> खिड़कियों में करते हैं। आपको मालूम है कि जैसे हमारे घर में खिड़की होती है तो हम उसमें प्यारे से गमले या फिर अपन जो कोकोपिट वगैरह का मीडिया और उसमें सॉइल मिक्सचर वगैरह करके उसमें कर सकते हैं। Minimum area of forest in country for ecological balance should be, तो दोस्तों फॉरेस्ट का जो इकोलॉजिकल बैलेंस अगर आपको करना है, ग्लोबल वार्मिंग से हमको जीतना है, यहाँ इकोलॉजिकल बैलेंस लिखा है, यहाँ ग्लोबल वार्मिंग बैलेंस भी लिख सकते हैं। तो कितना होना चाहिए मिनिमम, तो कितना है दोस्तों, थर्टी थ्री परसेंट होना चाहिए। लेकिन अभी इंडिया में कितना है दोस्तों, अभी अराउंड बाईस परसेंट के लगभग है दोस्तों। कितना है, बाईस परसेंट। अब थोड़ा सा बढ़ गया है तो हो सकता है थोड़ा बहुत ज़्यादा हो गया, इक्कीस बाईस परसेंट के लगभग है। तो इसको आप याद रख सकते हैं। ये भी पूछा जा सकता है, पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट किस स्टेट में है, तो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट किसमें है दोस्तों, मध्य प्रदेश में है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एमपीपीएससी में कई बार आया है।
Miniature garden under closed container is known as terrarium. Very important एक क्वेश्चन तो दोस्तों, जब मैंने JRF SRF दिया था दोनों बार एक क्वेश्चन आया था, आप याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसमें क्या होता है दोस्तों, जैसे अपन एक्वेरियम के जो बोटल्स आते हैं, एक्वेरियम के जो बोटल्स आते हैं, उन बोटल्स में जो ट्रांसपेरेंट बोतल होते हैं, इसमें बड़े प्यारे प्यारे से कुछ पत्थर डाल लेते हैं, और तो इसमें क्या कुछ प्यारे से पौधे अपन ग्रो कर लेते हैं जो वाटर लविंग जो होते हैं, या फिर वाटर लविंग ना हो तो हम इसमें क्या कर सकते हैं कि एक मीडिया डाल दें छोटा मोटा, तो उसमें ग्रो करते हैं। ये ट्रांसपेरेंट में होना चाहिए, तो ये क्या बोलते हैं दोस्तों, टेरेरियम बोलते हैं, बड़े प्यारे सुंदर लगते हैं। तो टेरेरियम आपको देखना है तो आप टेरेरियम डायरेक्ट जाते यूट्यूब पर देख सकते हैं, बहुत प्यारे होते हैं terrarium. A terrarium is a collection of small plants growing in a transparent, transparent sealed container. Transparent sealed container. A terrarium is a closed environment, means देखो बंद होता है ऊपर से, closed environment, and can actually be used in illustrate how an ecosystem works. ये तो वो इकोसिस्टम को देखने के लिए इसका यूज कर सकते हैं, तो एक था। लेकिन ये क्या है, क्लोज एनवायरनमेंट होता है, ये भी पूछा जाता है, क्लोज एनवायरनमेंट होता है, ट्रांसपेरेंट कंटेनर में करते हैं तो वो सील कंटेनर। तो ये आप दोस्तों याद रखिए, टेरेरियम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ऑर्नामेंटल का क्वेश्चन है, लेकिन इस तरह क्वेश्चन बहुत बार आया है terrarium. Pollination in rubber is completed by, तो दोस्तों पोलिनेशन रबर में किससे होता है आप बताइए, इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं। अगर दोस्तों इसमें कुछ फिल्ली यूज होते हैं तो ये होता है दोस्तों हनी बी से होता है। इसमें खास इसका ऑप्शन शायद मेरे से छूट गया है। तो दोस्तों ये किससे होता है, हनी बी से होता है। इसमें पोलिनेशन किससे होता है, हनी बी से होता है। आप हनी बी से होता है, हाउस फ्लाई से नहीं होता है। ईयर से होगा तो इसको ईयर ईयर वगैरह से नहीं होता है। फिर बीबिल से, बीबिल से किसमें होता है दोस्तों, बीबिल का याद रख लीजिए आप। ऑयल पाम जो होता है उसमें बीबिल से आ, होता है ऑयल पाम में। आप बिल्कुल याद रखिए, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है कि बीबिल से पोलिनेशन किसमें होता है। बर्ड से बनाना में होता है, वाटर से अपना क्या बोलते हैं दोस्तों मसाले, सॉरी देखो मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, वाटर से अपना ब्लैक पेपर में होता है, ब्लैक पेपर में होता है, और ईयर वगैरह से कोकोनट वगैरह में होता है, हाउस फ्लाई से मैंगो में होता है। तो आप ये दोस्तों याद रख लीजिए, हाउस हाउस फ्लाई से किसमें होता है, मैंगो में होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्वेश्चन, मैंने आपको इतने सारे ऑप्शंस के बारे में बता दिए हैं, तो थोड़ा सा देख लेते हैं इसमें pollination. The group of insect pollinator were the observe that is bee, क्या दोस्तों बी, हनी बी होता है। हाइमेनोप्टेरा में आता है बी, ये भी याद रख लीजिए क्वेश्चन दोस्तों जब कभी आ जाता है, सॉरी हाइमेनोप्टेरा में आता है।
कौन सा? जो फ्लाइज होते हैं वो डिप्टेरा में आते हैं, जैसे हाउस फ्लाई वगैरह जो होते हैं वो डिप्टेरा में आते हैं। बटरफ्लाई जितने आते हैं वो लेपिडोप्टेरा में आते हैं। दोस्तों बहुत बार पूछा गया है, it's really a very important question. किस क्या दोस्तों, किसमें? बटरफ्लाई लेपिडोप्टेरा में आते हैं। जो बीज होते हैं एपीडी फैमिली में आते हैं। कौन दोस्तों? बी, जो अपना हनी बी वगैरह आता है, किसमें आता है? सॉरी हमी एपीडी, एफिड्स, एफिड्स आते हैं हनी में। बीज वर अबंडेंट इन रबर। तो ऑयल पाम, ऑयल पाम मैंने आपको बताया ऑयल पाम में किससे होता है? बीविल से होता है। Where the syrphid flies were dominant in jungle rubber. तो दोस्तों इसमें मेनली तो ये बीज से होता है, किसमें? रबर में इंसेक्ट पोलिनेटर होता है, बीज से होता है। तो आप इसको याद रख लीजिए, ये थोड़ा सा ऑर्डर्स भी आप याद रख सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है। Which type of pollination is found in lettuce? तो दोस्तों लेट्यूस के ऐसा कोई एग्जाम नहीं होता है कि लेट्यूस से कोई क्वेश्चन नहीं आता है। मैं आज आपको पांच पॉइंट लेट्यूस के बारे में बताऊंगा, उससे बाहर बिल्कुल नहीं जाएगा लेट्यूस के बारे में। तो लेट्यूस में दोस्तों सेल्फ पॉलिनेशन होता है। कैसा होता है? सेल्फ पॉलिनेशन होता है। लेट्यूस में जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लेट्यूस में क्लिस्टोगेमी पाई जाती है। क्या पाई जाती है दोस्तों? पहला पॉइंट सेल्फ हो गया, दूसरा क्लिस्टोगेमी पाई जाती है। क्लिस्टोगेमी का मीनिंग होता है flower never open, flower open नहीं होता है, ऐसे क्लोज होता है, इसमें जो है अंदर अंदर सेल्फ पॉलिनेशन हो जाता है। दूसरा है दोस्तों लेक्टोसटाइवा होता है। क्या होता है? लेक्टोसटाइवा होता है ये। तो लेक्टोका सटाइवा होता है फैम, और जो इसकी फैमिली होती है वो कौन सी होती है दोस्तों? कंपोजिटिव फैमिली में आता है। दोस्तों इसमें मल्चिंग रिकमेंडेड करती हैं, special mulching is very important for lettuce. Mulching से इसमें बहुत अच्छा कलर आता है और बहुत प्यारे प्यारा लेट्यूस बनता है। तो ये चार पांच पॉइंट आप याद रखिए इसी में से। और इसमें एक दोस्तों थर्मोडोरमेंसी पाई जाती है। किसमें? लेट्यूस में थर्मोडोरमेंसी पाई जाती है। अगर इसमें अपन इसको हीट नहीं देंगे तो इसकी डोरमेंसी ब्रेक नहीं होगी। याद देखिए थर्मोडोरमेंसी जब मैं एग्जाम दिया था JRF SRF का तब आया था। Saffron is a sole crop of which Indian state? दोस्तों सेफ्रॉन केसर, सेफ्रॉन मीन्स केसर कहाँ पर ग्रो की जाती है दोस्तों? कश्मीर में ग्रो की जाती है। आजकल जो आपने सुना होगा कि यहाँ मुरैना सेफ्रॉन हो गया, राजस्थान में सेफ्रॉन हो गया, और ये सारी सेफ्रॉन कौन सी है दोस्तों? अमेरिकन सेफ्रॉन है। इसमें जो क्वालिटी नहीं है, जो इंडियन सेफ्रॉन है जिसकी मार्केट प्राइस सबसे कॉस्टलीस्ट स्पाइस है ये, जिसकी मार्केट प्राइस बहुत ज़्यादा होती है, तो जो लोग आजकल इधर उधर ग्रो कर रहे हैं वो कौन सा सेफ्रॉन दोस्तों? वो कश्मीरी सेफ्रॉन है। कौन सा? कश्मीरी सेफ्रॉन है। तो जो क्रोकस सटाइवस इसका साइंटिफिक नेम है, बहुत बार इसको पूछा जाता है, इसको सेफ्रॉन का साइंटिफिक नेम क्या है? फैमिली इरिडेसी है। दोस्तों आप इसको खरीद नहीं पाते, इसलिए इरिटेट हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं? इरिटेट हो जाते हैं। तो आप इसको याद रखिए, इसीलिए इसका क्या नाम है, फैमिली कौन सी है? इरी-, इरिडेसी है। तो दूसरा इसका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है, एडिबल पार्ट क्या होता है दोस्तों? इसका स्टिग्मा जो होता है, स्टाइल और स्टिग्मा जो होते हैं, इसका एडिबल पार्ट होता है क्या? स्टाइल एंड स्टिग्मा, ये इसका एडिबल पार्ट होते हैं। और saffron has long been the world most costliest, costly spice by weight. दोस्तों ये सबसे कॉस्टली अनुवाद, ये सबसे महँगा मसाला है। और इसका एक जो और आता है कि इसका प्रोपोगेशन किससे होता है? सकर से इसका प्रोपोगेशन होता है। किससे होता है? सकर से प्रोपोगेशन होता है। ये क्वेश्चंस आप याद रखिए, कश्मीर में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the long day plant? Long day plant कौन सा है? तो दोस्तों आपको हम एक चीज बताते हैं, जो प्लांट्स, अ, ठंडा में ग्रो किए जाते हैं वो कौन से होते हैं? लॉन्ग डे प्लांट होते हैं। तो potato is the long day plant, लेकिन इसके ट्यूबराइजेशन के लिए शॉर्ट डे की जरूरत पड़ती है, फ्लावरिंग और सीड सेटिंग के लिए लॉन्ग डे की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों ये कौन सा लॉन्ग डे प्लांट है? तो दोस्तों आप देखिए ये कौन, ये टोमेटो क्या है? ये तो दोस्तों डे न्यूट्रल है। वीट भी लॉन्ग डे प्लांट है। स्वीट पोटैटो कौन सा शॉर्ट डे प्लांट है। तो दोस्तों ये आप याद रख सकते हैं। स्वीट कैसा है, स्वीट के बारे में, स्वीट पोटैटो के बारे में बहुत पूछा जाता है, ये कैसा है? ये शॉर्ट डे प्लांट है। अब लॉन्ग डे प्लांट्स के बारे में अपन थोड़ा जानते हैं। लॉन्ग डे प्लांट्स क्या होता है? Long day plants, the term long day describe plants that being forming flower bud when the day is are longer than their critical day length. Critical day length का मीनिंग होता है जो, अ, नॉर्मल डे लेंथ होती है उसके थोड़ा सा आगे। क्रिटिकल डे लेंथ पहले समझ लेते हैं। The period of day length specific length for given species, जो उसके लिए स्पेसिफिक लेंथ है उससे ज़्यादा, that appears in initiate flowering in long day plant और inhibit flowering in short day plant. तो इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? क्रिटिकल डे लेंथ बोलते हैं। ये क्रिटिकल डे, डे लेंथ क्या होती है कि एक स्पेसिफिक डे लेंथ होती है किसी फ्लावर की, फ्लावर को, आ, फ्लावरिंग के, सॉरी, किसी प्लांट्स की फ्लावरिंग के लिए, उसको क्रिटिकल डे लेंथ बोलते हैं। अब लॉन्ग डे में क्या होता है कि जो क्रिटिकल डे लेंथ होती है उससे भी थोड़ा ज़्यादा दिन अपन को चाहिए होता है, मोर देन जो होता है इलेवन या ट्वेल्व आवर्स जो बोलते हैं, तो वो उसको अपन लॉन्ग डे बोलते हैं। अब शॉर्ट डे इसका जस्ट अपोजिट होता है, डे न्यूट्रल में इसका कोई फर्क पड़ता नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the most drought resistant crop. दोस्तों which one is the most drought resistant crop? Sugar cane, sugar beet, pomegranate और वीट। इन दोस्तों में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा ड्रॉट रेसिस्टेंट, मैंने अभी आपको बताया था कि शुगर बीट जो होता है, बीट रूट, ये सबसे ज़्यादा क्या होता है, ड्रॉट रेसिस्टेंट क्रॉप है। दोस्तों ये जब मैंने एक एग्जाम दिया था फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का, तब इसे आया था। तो ये शुगर बीट है। Drought tolerant is the ability to which plant maintain the biomass production during the arid और ड्रॉट कंडीशंस। ड्रॉट रेसिस्टेंट का मीनिंग ये होता है दोस्तों कि वहाँ पर जो बारिश है उस एरिया के अनुसार जो है वहाँ की नॉर्मल कंडीशन से कम हुई है, फिर भी वहाँ पर क्रॉप क्या है, कुछ क्रॉप कैसी हैं कि अपना जो है प्रोडक्शन दे रही हैं, वो नॉर्मल प्रोडक्शन दे रही हैं। तो ऐसी क्रॉप्स को क्या बोलेंगे, ड्रॉट रेसिस्टेंट है। तो ऐसी कैसी क्रॉप्स को वहाँ ऐसे एरिया में ग्रो करने के लिए एडवाइस दी जाती है। Some plants are naturally adapted to dry conditions. आप देख रहे हो कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो कि बहुत ड्राई कंडीशंस में खड़े रहते हैं राजस्थान में। Surviving with protection mechanism such as a desiccation tolerance. और ये कैसे होते हैं, डेसिकेशन टॉलरेंट का मीनिंग होता है दोस्तों ये सूखते नहीं है, ये ये इसका पानी हवा में नहीं उड़ पाता है, इन, ये तो ये डेसिकेशन टॉलरेंट होते हैं। डीऑक्सी डिटॉक्सिफिकेशन होता है, मतलब कोई टॉक्सिफिकेशन नहीं होता इनमें। रिपेयर ऑफ जाइलम और जाइलम का रिपेयर करने में सक्षम होते हैं। ये ड्रॉट ये ड्रॉट रेसिस्टेंट क्रॉप के थोड़ा सा कैरेक्टर हैं। नेक्स्ट इज इंपोर्टेंट है, cat face is the physiological disorder of. Cat face आपको मालूम है दोस्तों टोमेटो का, किसका है, टोमेटो का है। क्या है कैट फेस, किसका डिसऑर्डर है, टोमेटो का डिसऑर्डर है। तो दोस्तों आगे देखते हैं थोड़ा सा टोमेटो और डिसऑर्डर है। क्रेकिंग एबनॉर्मल, अगर अपन जो एक्सेस वाटर दे देंगे तो ऐसे क्रेकिंग हो जाता है। बोरॉन डेफिशिएंसी के उसमें भी क्रेकिंग हो जाती है। ब्लोची राइपनिंग आपने देखा है, ब्लॉजम एंड रॉट देखा होगा आपने, ये कैट फेस है, सनस्काल्ड है, पपीनेस, ये दोस्तों सभी किसके डिसऑर्डर है, ये टोमेटो के डिसऑर्डर। तो ये सब टोमेटो के हैं दोस्तों। इसमें ब्लोची राइपनिंग जो होता है, जो ब्लोची राइपनिंग किससे होता है, पोटेशियम डेफिशिएंसी से होता है। किससे होता है दोस्तों, potassium deficiency. Blossom end rot तो कैल्शियम डेफिशिएंसी होता है। कैट फेस आपने देखा होगा जो दोस्तों ये क्रेकिंग का ही एक आ, तरह का क्रेकिंग का ही एक टाइप है। सनस्काल्ड के साथ दोस्तों हाई टेम्परेचर के कारण होता है। और फफीनेस जो बनते हैं दोस्तों, जो पप बन जाते हैं वो किसके कारण बनते हैं, लो और हाई टेम्परेचर के कारण बन जाते हैं। पोटैटो ब्लैक हार्ट आपने देखा हो दोस्तों, पूरा वेंटिलेशन के कारण होता है। ग्रीनिंग जो एक्सपोज कर देते हैं उसमें हालो हार्ट।
Halo heart, excess of nitrogen supply, chilling injury, freezing injury, ये दोस्तों किससे लो टेम्परेचर से होते हैं। चिलिंग और फ्रीजिंग में लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं दोस्तों। चिलिंग इंजरी क्या होता है कि ये जीरो के ऊपर वाला टेम्परेचर होता है, किसके, जो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है ना उसके ऊपर वाला होता है। फ्रीजिंग इंजरी क्या होता है, नेगेटिव टेम्परेचर के कारण होता है, किसके, नेगेटिव टेम्परेचर के कारण होता है। तो आप ये याद रखिए। Little leaf of brinjal caused by, तो दोस्तों लिटिल लीफ ब्रिंजल किससे होता है, iron deficiency, calcium deficiency, zinc deficiency, mycoplasma like organisms के प्रॉब्लम। तो दोस्तों इसमें जो मेन आंसर तो क्या है, एमएलओ है, माइकोप्लाज्मा लाइक ऑर्गेनिज्म। कभी कभी एमएलओ भी पूछ लेते हैं तो आप इसका याद रखिए एमएलओ से होता है। लेकिन अगर जिंक और बोरॉन दोनों आते हैं तो बोथ भी इसका आंसर होता है, बोथ। तो अगर ये ऑप्शन ऐसा आता है तो आपको एमएलओ चूज करना है, और बोथ आंसर आता है जिंक और माइकोप्लाज्मा का तो आपको बोथ चूज करना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आपको, आपने अभी तक हमारा कंटेंट देखा, अगर पसंद आया है, मज़ा आया आज के सेशन में, तो प्लीज़ लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें वीडियो को। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो इस तरह की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके पास तक आती रहेंगी। तो लिटिल लीफ ब्रिंजल के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। Little leaf of brinjal is known as cause heavy economic loss. क्या होता है दोस्तों, इसमें हैवी इकोनॉमिक लॉस होता है। As the name indicate symptoms. देखो दोस्तों इसका जो मेन सिम्टम्स है, जो पेटियोल्स होते हैं इसमें सबसे बड़े छोटे रह जाते हैं, लीफ छोटी रह जाती है। सबसे बड़ा जो पेटियोल्स होते हैं वो सबसे छोटे रह जाते हैं, ये तो याद रखिए इसमें। तो पेटियोल्स पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, ऐसा किस पर, पेटियोल्स पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, तो आप याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। और घर में रहें, सुरक्षित रहें, सरकार के लिए, सरकार के लॉकडाउन के नियमों का पालन करें। और दोस्तों हमारा चैनल अगर सच में पसंद आया है तो प्लीज़ प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दें। Thank you, जय हिंद, जय भारत।